दोस्तों, अगर आप railway NTPC, group D, loco pilot, junior engineer या किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं ना, तो आपके लिए ये एल बुक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जो कि आपके लिए हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम में लाया हुआ है। इसमें आपको 4000 से भी ज़्यादा क्वेश्चन आंसर मिल जाएंगे, जिसमें आपको ऑनलाइन के क्वेश्चन आंसर मिलेंगे, साथ ही साथ एमसीक्यू मिलेंगे और जितने भी सॉल्यूशन दिए गए हैं ना वो सब के सब ट्रिक के साथ दिए गए हैं, सो that आप एग्जाम में कम टाइम में अच्छे नंबर स्कोर कर पाए। उसके बाद आपको यहाँ पे फ्री मॉक टेस्ट दिया जाता है, जिससे आप परख सकते हैं कि आप कितनी तैयारी किए हैं। साथ ही साथ रेलवे के सारे एग्जाम के क्वेश्चन के प्रीवियस ईयर के पेपर जो है आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। इस बुक की कीमत सिर्फ और सिर्फ पैंतीस रुपये है। अगर आप नीचे दिए हुए डिस्क्रिप्शन में जो लिंक दिया हुआ है बुक खरीदने का, उससे खरीदेंगे तो आपको पैंतीस रुपये मिल जाएगा। ये बुक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये बुक मैंने ही पढ़ी हुई है, बुक बहुत ही अच्छी है, बुक आप जरूर खरीद लें। अगर आपको बुक खरीदना है तो नीचे दिया हुआ डिस्क्रिप्शन, उसमें किताब खरीदने का लिंक दे दिया गया है, तो उस लिंक से आप जरूर खरीद लें, आपको सिर्फ पैंतीस रुपये में ये किताब मिल जाएगी।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका MATH SIKHO चैनल पे। दोस्तों, हाल ही में बदले गए कुछ शहर, स्टेशन, द्वीप और कुछ स्थलों का नाम है जो आपको जानने बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये आपके एग्जाम में ज़रूर पूछा जाएगा। दो या तीन क्वेश्चन यहाँ से आपके रिपीट किए जाएंगे, तो इस वीडियो को पूरा अंत तक देखिए। पाँच मिनट का वीडियो आपको पाँच नंबर दिला सकता है, तो इस वीडियो को छोड़ के ना जाए, वीडियो स्किप ना करें, क्योंकि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो है यहाँ पे मैं लेकर आया हूँ। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को लाइक जरूर कर दें। आपके लाइक करने से हमारा हौसला बढ़ता है और आपके लिए ऐसे videos हम लोग रोज़ लाते रहते हैं। और अपने सारे दोस्तों का शेयर जरूर कर दें, व्हाट्सअप पे, फेसबुक पे, जहाँ भी आपके फ्रेंड्स हैं, WhatsApp Group पे आप ज़रूर इस वीडियो को शेयर कर दें। चलिए, सबसे पहले अगर आप हमारे daily WhatsApp study group ज्वाइन करना चाहते हैं तो ये हमारा WhatsApp Group स्टडी नंबर है seven zero double four three two three one seven three. इस पर आप कांटेक्ट करें, आपको WhatsApp Group में जोड़ दिया जाएगा और आपके डेली के डेली यहाँ पे नोट्स प्रोवाइड कराई जाती है। तो चलिए, आज का पहला क्वेश्चन, हबीबगंज railway station का नया नाम क्या है? तो अटल बिहारी वाजपेयी railway station. दोस्तों, मैं आपको बताना चाहता हूं कि अटल बिहारी वाजपेयी के नाम पर बहुत सारे जगहों का, railway station का, स्थानों का नाम रखा गया है, तो बहुत ही ज़्यादा चांस है कि अगर कोई भी क्वेश्चन है तो उसका आंसर अटल बिहारी वाजपेयी होगा। तो देखिए, पहला क्वेश्चन देख लीजिए, हबीबगंज railway station का दूसरा नाम क्या रखा गया, नया नाम? तो अटल बिहारी वाजपेयी railway station. दूसरा क्वेश्चन है, बोगीबिल पुल का नया नाम क्या है? वो अटल सेतु नाम रखा गया है। बोगीबिल पुल का नया नाम अटल सेतु रखा गया है। रोहतांग सुरंग जो कि हिमाचल प्रदेश में है, तो रोहतांग सुरंग जो है इसका नाम अब अटल सुरंग के नाम से ये जाना जा रहा है। बुंदेलखंड एक्सप्रेसवे, बुंदेलखंड एक्सप्रेसवे का नया नाम क्या है? तो ये अटल पथ है। तो देख रहे हैं आप कैसे अटल बिहारी वाजपेयी के नाम पर रखा गया है। नेक्स्ट है, नया रायपुर, नया रायपुर का नाम अब क्या बदल कर रख दिया गया है? तो नया रायपुर का नया नाम है अटल नगर। उसके बाद क्वेश्चन है देवघर हवाई अड्डा यानी एयरपोर्ट, इसका प्रस्तावित नाम क्या रखा जाएगा? तो देवघर हवाई अड्डा का प्रस्तावित नाम है अटल बिहारी वाजपेयी हवाई अड्डा। तो ये आप याद रख लें, लाइन से छः जो है ये अटल बिहारी वाजपेयी से है। उसके बाद देखिए मेडिकल कॉलेज, यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ अच्छे से। क्वेश्चन देखिए, मेडिकल कॉलेज जो कि पलामू में है वो अटल बिहारी वाजपेयी मेडिकल कॉलेज के नाम से अब जाना जाएगा, यानी मेडिकल कॉलेज का दूसरा नाम अब अटल बिहारी वाजपेयी मेडिकल कॉलेज है। साहेबगंज हार्बर का नया नाम अटल बिहारी वाजपेयी हार्बर। तो ये टोटल आठ जो नाम थे, हार्बर हुआ आपका और railway station हुआ, ये टोटल जो थे अटल बिहारी वाजपेयी के नाम पे रखे हुए हैं, जैसे कि आप देख सकते हैं। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, आप नोट कर सकते हैं या फिर नीचे दिए हुए व्हाट्सएप नंबर पर कांटेक्ट करेंगे तो आपको ये पीडीएफ जो है प्रोवाइड करा दी जाएगी। अगला क्वेश्चन देख लीजिए। उसके बाद देखिए अगरतला हवाई अड्डा, अगरतला हवाई अड्डा का नया नाम क्या है अब? तो अगरतला हवाई अड्डा का नया नाम है महाराजा वीर विक्रम हवाई अड्डा। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। छत्रपति शिवाजी एयरपोर्ट का नया नाम क्या है? तो छत्रपति शिवाजी एयरपोर्ट का नया नाम है छत्रपति शिवाजी महाराज इंटरनेशनल एयरपोर्ट। तो महाराज और इंटरनेशनल यहाँ पे जोड़ा गया है शब्द, तो ये आपको याद रखना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए, कांडला बंदरगाह का नया नाम क्या रखा गया? तो कांडला बंदरगाह का नया नाम रखा गया है दीनदयाल बंदरगाह। दोस्तों एक वीडियो मैंने और बनाया था जो कि सिर्फ badle Gaye shahro ke naam के ऊपर था, तो वो वीडियो बहुत लोगों ने देखा था। तो नीचे दिया हुआ है व्हाट डिस्क्रिप्शन, वहाँ पे आपको उस वीडियो का लिंक मिल जाएगा, या फिर आप हमारे चैनल के प्लेलिस्ट पर जब जाएंगे तो GK जीएस का वीडियो का प्लेलिस्ट का वीडियो बना हुआ है, वहाँ आप जाके देख सकते हैं badle Gaye shahro ke naam. तो कांडला बंदरगाह का नया नाम क्या है? दीनदयाल बंदरगाह। उसके बाद क्वेश्चन है, देख लीजिए यहाँ पे, भामाशाह स्वास्थ्य बीमा योजना, भामाशाह स्वास्थ्य बीमा योजना का नया नाम क्या है? तो भामाशाह सुरक्षा कवच, ठीक है, तो ये नाम याद है। मुगल सराय railway station का नया नाम क्या है? ये इंपॉर्टेंट है, पिछली बार एग्जाम में पूछा गया था। तो मुगल सराय railway station का नया नाम है पंडित दीनदयाल उपाध्याय railway station, ये आपको याद रखना है। Ballabh metro station, Ballabh metro station का नया नाम क्या है? बल्लभगढ़ मेट्रो स्टेशन का नाम रख दिया गया है अमीर शहीद राजा नाहर सिंह मेट्रो स्टेशन। अब देखिए बल्लभगढ़ से एकदम अलग नाम रख दिया गया है, तो ऐसे स्टेशनों का नाम आपको याद रखना ही पड़ेगा। तो बल्लभगढ़ मेट्रो स्टेशन का नया नाम हो गया अमर शहीद राजा नाहर सिंह मेट्रो स्टेशन। उसके बाद क्वेश्चन है हजरतगंज चौराहा का दूसरा नाम क्या रख दिया गया नया नाम? तो ये अटल चौक के नाम पर रख दिया गया। तो फिर से अटल बिहारी वाजपेयी जी आ गए। तो हजरतगंज चौराहा का नया नाम अटल चौक है। उसके बाद देखिए दूरसंचार आयोग, अब ये एक आयोग है, इसका नाम प्रधानमंत्री जी ने चेंज करके डिजिटल संचार आयोग रखा है। क्या नाम है? दूरसंचार को हटाकर अब डिजिटल संचार हो गया।
मियो का बाड़ा, यह बारमर गांव के, राजस्थान के बारमर गांव का नाम है, तो ये मियो का बाड़ा एक नाम है, इसका नाम जो है अब चेंज करके महेश नगर रख दिया गया है, तो ये एकदम अलग से चेंज हो गया। इलाहाबाद का नाम अब नया नाम प्रयागराज है, ये सभी को पता है, इंपॉर्टेंट भी है। तो इलाहाबाद अब किस नाम से जाना जा रहा है? प्रयागराज के नाम से जाना जा रहा है। हैवलॉक द्वीप, हैवलॉक द्वीप का नया नाम क्या है? स्वराज द्वीप, ये आपको याद रखना है। तो ये हैवलॉक द्वीप का नया नाम स्वराज द्वीप हो गया। रॉस द्वीप, रॉस द्वीप का नया नाम क्या है अब? नेताजी सुभाष चंद्र बोस द्वीप, ये आपको याद रखना है। नील द्वीप का दूसरा नाम क्या हो गया? नील द्वीप को अब शहीद द्वीप के नाम से जाना जाता है। तो ये जो मैंने तीन द्वीप बताए, हैवलॉक द्वीप, रॉस द्वीप और नील द्वीप, ये अंडमान निकोबार द्वीप का ही भाग है, उसी का पार्ट है और इनके अलग अलग द्वीप का नाम है। तो हैवलॉक द्वीप का नाम स्वराज द्वीप याद रख लीजिएगा, रॉस द्वीप का नाम नेताजी सुभाष चंद्र बोस द्वीप और नील द्वीप का दूसरा नाम हो गया नया नाम शहीद द्वीप। अब लास्ट क्वेश्चन नहीं देख लीजिए, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हाल ही में चेंज हुआ है। चेन्नई railway station, तो चेन्नई railway station का अब नया नाम क्या हो गया? तो ये नाम हो गया पुराची थलाइवर डॉक्टर एम जी रामचंद्रन। अब इसको हम लोग कैसे याद रख रहे हैं? पुराची थलाइवर मतलब पीटी याद रख लेंगे, पीटी और एम जी। तो पीटी से पी से पुराची, टी से थलाइवर, डॉक्टर एम जी रामचंद्रन, ये आप याद रख लीजिएगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो दोस्तों ये थे बहुत सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो कि 2019 में जितने भी परीक्षाएं होने वाली हैं उनमें से तीन या चार क्वेश्चन यहाँ से आपको मिल जाएंगे देखने को। तो दोस्तों वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक तो जरूर कर दें, आपके लाइक करने से हमारा हौसला बढ़ता है। अपने शेयर, अपने सारे दोस्तों का शेयर जरूर कर दें, शेयर नहीं करेंगे तो आपके दोस्त इस सारे क्वेश्चन से वंचित रह जाएंगे। तो शेयर जरूर कर दें ताकि उन्हें भी ऐसी वीडियो मिलती रहे। ऐसे videos रोज़ देखने के लिए जो लोग हमारे चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही साथ बेल का आइकॉन आता है उसके बाद में ही तो बेल का आइकॉन को भी प्रेस कर लें, जब भी हम वीडियो डालेंगे तो आप तक नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching the video.